दोस्तों, किसी महिला के साथ बलात्कार करना भारतीय कानून के संगीन अपराधों में आता है। दोस्तों, इस प्रकार का अपराध करने वाले व्यक्ति को कठिन से कठिन सजा दी जाती है। इस अपराध को भारतीय दंड संहिता की धारा 376 में सजा का प्रोविजन दिया गया है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम रजत प्रताप सिंह है। RV legal support YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको धारा 376 के बारे में बताऊंगा। धारा 376 क्या है और कोई व्यक्ति महिला पुरुष आपसी सहमति से संबंध बनाते हैं तो वह अपराध की श्रेणी में आता है या नहीं आता है। दोस्तों, जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से धारा 376 के बारे में। जब कोई व्यक्ति किसी महिला के साथ बलात्कार करता है या छेड़ देता है तो उसे धारा 376 के तहत मुकदमा चलाया जाता है तथा अपराध सिद्ध होने पर दोषी को कम से कम सात वर्ष और अधिक से अधिक दस वर्ष का कारावास हो जाता है तथा न्यायालय द्वारा उसे दंड के रूप में रुपए या जुर्माना देना भी होता है। दोस्तों, पत्नी के साथ भी बलात्कार करने पर होती है सज़ा। यदि किसी व्यक्ति की पत्नी जिसकी आयु 18 वर्ष से कम है, कोई व्यक्ति उसके साथ जोर जबरदस्ती करता है, चाहे वह उसका पति ही क्यों ना हो, तो ऐसे व्यक्ति पर अपराध सिद्ध हो जाने पर कम से कम दो वर्ष की सज़ा हो सकती है और जुर्माना भी लगाया जा सकता है। दोस्तों, धारा 375 रेप को परिभाषित करती है। दोस्तों, जब कोई व्यक्ति किसी महिला के साथ उसकी इच्छा के विरुद्ध संभोग या जोर जबरदस्ती करता है तो उसे रेप कहा जाता है। रेप की सज़ा के लिए दोस्तों Section 375, 376, 376 ए, 376 बी, 376 सी, 376 डी कई भागों में बांटा गया है। दोस्तों, इसके अलावा कोई व्यक्ति जो सरकारी नौकर है या लोक सेवक है, किसी लोक सेवक महिला के साथ आपसी संबंध बनाता है तथा उसकी राजी नहीं होती है तो वह भी बलात्कार की श्रेणी में ही आएगा। उसके लिए भी कम से कम सात वर्ष और अधिक से अधिक दस वर्ष का सजा का प्रोविजन एवं जुर्माना लगाया जा सकता है। दोस्तों, यदि कोई व्यक्ति और महिला जो 18 वर्ष से अधिक आयु के हैं अपनी सहमति से आपसी संबंध बनाते हैं तो यह धारा 376 की कैटेगरी में बिल्कुल नहीं आएगा। उच्चतम न्यायालय द्वारा एक आदेश में बताया गया है। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं।